नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज ईद मिलान है तो मेरी तरफ से आप सभी को ईद मिलान की ढेर सारी शुभकामनाएँ। चलिए आज डिस्कस कर लेते हैं कमेंट्स के बारे में। एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था सर का। आ, सबसे पहले मैं उन्हें thanks करना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था, इलेक्ट्रिसिटी बिल की एंट्री कैसे करना है वो ये जानना चाह रहे थे। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इलेक्ट्रिसिटी बिल जो होता है, जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस होता है, उसकी एंट्री आपको कैसे करनी है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो इलेक्ट्रिसिटी बिल आपको कैसे एंट्री करना है और उसकी कैसे आपको पेमेंट करनी है, वो दोनों चीज़ें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को वॉच कर रहे हैं, न्यू व्यूअर हैं, तो आपको क्या करना है, मेरे चैनल को लाइक करना है एंड जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए। वीडियो के राइट हैंड साइड पे आप छोटा सा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख सकते हैं, उसको प्रेस करके, उसको हिट करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड मुझे सपोर्ट कीजिए। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस जर्नी में। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी। Tally से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, डेफिनेटली मैं उसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई आपको दूंगी। गेटवे ऑफ Tally से आपको वी प्रेस करना है। वी प्रेस करने के बाद आप देखिए यहाँ पे आपको जर्नल वाउचर की एंट्री सेलेक्ट कर लेनी है। डेट आप चेंज कर लीजिए जिस डेट में आप एंट्री कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए एल्ट सी प्रेस करके आपको इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस वाला लेजर क्रिएट कर लेना है। आप लेजर का नेम इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस चार्जेस भी दे सकते हैं या फिर इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस भी कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग कर लीजिए। अंडर आपको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के रखना है। इस टाइप से आपको इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस का लेजर क्रिएट कर लेना है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे वो अमाउंट फिल करनी है जो आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल अमाउंट है, वो फिल आउट करना है। एंड क्रेडिट क्या करना है, यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिसिटी कंपनी क्रेडिट करना है, जिस कंपनी का आप इलेक्ट्रिसिटी सर्विस यूज़ कर रहे हैं। एल्ट सी प्रेस करके उस कंपनी का लेजर क्रिएट कर लीजिए। आप चाहें तो उसके साथ सी ए नंबर भी ऐड कर सकते हैं। अंडर आपको सन्ड्री क्रिएटर्स रखना है क्योंकि आपकी अल्टीमेटली वो क्रिएटर्स हैं। एंड इसके बाद देखिए इस टाइप से आपको इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का लेजर क्रिएट कर लेना है। एंड सेम अमाउंट आपको यहाँ पे क्रेडिट करना है। न्यू रेफरेंस लेते हुए आप इस बिल को एंटर कर लेंगे। तो इस टाइप से आपको इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल है वो एंटर करना है। अब चलिए गेटवे ऑफ Tally से बैलेंस शीट में चल के हम देख लेते हैं कहाँ पे ये एंट्री शो होगी। तो बैलेंस शीट पे जाने के बाद आप यहाँ पे देखिए डिटेल पे क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस आपको शो होगा, इस पे आप एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस जो मैंने हाईलाइट किया है वो वाली एंट्री यहाँ पे आपको शो होगी। इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आप उस एंट्री को देख सकते हैं। इसके बाद चलिए हम लेजर ओपन करके देख लेते हैं इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का, जिस कंपनी का हम इलेक्ट्रिसिटी यूज़ कर रहे हैं उस कंपनी का लेजर हम ओपन करके देख लेते हैं।
देखिए उस इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का लेजर हमने ओपन कर लिया है। यहाँ पे आपको एक वाउचर शो हो रहा है जो कि हमने अभी जस्ट एंटर किया जर्नल वाला। अब आपको क्या करना है, अब उस वाउचर के पेमेंट की एंट्री करनी है। तो यहीं से आप एल्ट ए प्रेस करेंगे, डेट आप चेंज कर लीजिए, जिस डेट में आप पेमेंट कर रहे हैं उस डेट में, एंड पेमेंट वाउचर आपको सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद देखिए डेबिट आपको क्या करना है, उस कंपनी को करना है जिस कंपनी का आपने इलेक्ट्रिसिटी यूज़ किया है। यहाँ पे आप अगेंस्ट रेफरेंस लेंगे एंड देखिए पेंडिंग में आपको वो बिल शो होगा जो हमने अभी जस्ट एंटर किया था। क्रेडिट आपको क्या करना है, आप बैंक के थ्रू कर रहे हैं तो बैंक चूज़ कर लीजिए, कैश के थ्रू कर रहे हैं तो कैश चूज़ कर लीजिए। तो इस टाइप से हमने देखा कि कैसे हमें इलेक्ट्रिसिटी बिल की एंट्री करनी है एंड उसके बाद कैसे हमें इलेक्ट्रिसिटी बिल का जो है वो पेमेंट करना है। इस टाइप से आपको करना है। देखिए यहाँ पे दो एंट्रीज शो हो रही हैं, एक जर्नल वाउचर एंड एक पेमेंट वाला। तो इस टाइप से जो ये कंपनी है इलेक्ट्रिसिटी वाली, यहाँ पे इसका लेजर जो है नील हो चुका है। हमने जितने का बिल रिसीव किया था उतने का हमने इलेक्ट्रिसिटी की पेमेंट कर दी है। इस टाइप से आपको एंट्री करनी है अगर आप इलेक्ट्रिसिटी की करना चाहते हैं एंट्री। और बैलेंस शीट में मैंने आपको बताया कि कैसे आप बैलेंस शीट एनालाइज कर सकते हैं। गेटवे ऑफ टैली से बैलेंस शीट में जाना है, देन इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में जाना है, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस शो होगा, उस पर आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपको वो सारी एंट्रीज यहाँ पे शो होंगी। जितनी भी आपने इलेक्ट्रिसिटी की एंट्री की होगी वो सारी एंट्रीज आपको यहाँ पे शो होगी। बॉक्स चेकआउट करना ना भूलिएगा। अपने टैली से रिलेटेड, अपने अकाउंट से रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं उन सारे वीडियोस के लिंक वहाँ प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आप चाहें तो उन सारे वीडियोस को वॉच आउट कर सकते हैं। टैली से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े टॉपिक्स को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है एंड करती रहूँगी, इन फ्यूचर भी मैं करती रहूँगी। आई विश ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। Thank you.